तो अब आपको दिखाते हैं कल से कहां और कैसे दी जाएगी विक्सीन, इस बात का ध्यान रखेगा कि कल से विक्सिनेशन का ड्राइर रव है नए साल पर सबसे बड़ी खुश खबरी नए साल पर सबसे स्वास्थ वर्धक रिपोर्ट नए साल पर इतिहास रचने वाली तस्वीर यह एक नोटिस है जो दिल्ली के पहले कोविड-19 वैक्सीन सेंटर पर लगा है यह वैक्सीन सेंटर श्रिणिवास्पूरी के मेटरिनिटी होम यानी मात्रित्व प्रसूती केंद्र में है जहां सुभह 9 बजे से शाम के 5 बजे तक वैक्सीनेशन का ड्राइर रन किया जाएगा यानी वैक्सीन लगाई जाएगी इस नोटिस में 4 जरूरी निर्देश भी है देश के हर वैक्सीन सेंटर पर आपको ऐसे ही निर्देशों का पालन करना होगा इसलिए इस नोटिस को ध्यान से पढ़िए पहला वैक्सीन लगाने के लिए आते समय पहचान पत्र लाना जरूरी है दूसरा मास्क जरूर पहने दीसरा वैक्सीन सेंटर पर एंट्री से पहले हाथ सेनिटाइज करें और चौथा दो गज की दूरी का पालन करें चार निर्देशों की तरह इस वैक्सीन सेंटर में 4 काउंटर भी है पहला काउंटर रेजिस्ट्रेशन का है खेला काउंटर हमने देखा जो रेजिस्ट्रेशन का काउंटर था ये काउंटर नमबर टू है जहां सभी जो जरूरी चीजे हैं वो दर्च की जाएंगी नामपते चेक किये जाएंगे और उसके बाद जो भी बेसिक चेक अप होता है जैसे हमने आपको बताया बीपी टेंप की जाएगी वो जगहे जहां वैक्सीन दी जाएगी और इस जगहे से जी मीडिया रिपोर्टर पूजा मकड आपके लिए बहुत जरूरी जानकारी शेयर कर रही है यहां पोट तो इसके साथ वाले काउंटर नंबर पोर में जहां पर ऑप्जरविशन सेंटर है इसमें और पानी से लेके वाश्रों तकी सारी वववस्ता ही की गई है उसके बाद अगर फिर प्रिशन्ट को को प्रॉब्रम होती है तो उसके बाद हमारे एमूलेज की वेटिंग एरिये में और 20 मिर्ट रखने के बाद उनको डिस्चाज किया है जी बिल्कुल तो जराजपाल जी ने बताए यह पूरी वश्ता हम आपने आ दिखा रहे है यह दिली सरकार का वैक्सीन डिस्टिबूशन रिजिस्टर भी है जो इम्मुनाइज़ेशन के लिए ह यहां पर रखा गया है 2020-2021 लेकिन अभी हम आपको कोल्ट स्टोरेज दिखा रहे हैं जो की लगातार कहा जा रहा है कि जिस भी वैक्सीन को बंजूरी बहुती है उसे 2 से 8 डिगरी या फिर कुछ माइनस के तेमडेचर पर जरूरत होगी तो यह जो डीप्रीजर होते हैं यह इसी तरह से डिजाइन किये जाते हैं जहां पर आप वैक्सीन को स्टोर कर सकते हैं और इसलिए एक ओल्ट स्टोरेज जो है उसकी व्यवस्था भी यहाँ पर पूरी कर दी गई है दिल्ली की तरह देश के अलग-अलग शेहरों में भी वैक्सीन सेंटर हैं जहां कल से ड्राइ रन किया जाएगा ये तो हुई वैक्सीन की पूरी प्रक्रिया अब आपके मन में सवाल आ रहा होगा कि क्या इस ड्राइ रन में आप भी शामिल हो सकते हैं अगर आप स्वास्थ कर्मी हैं तो हाँ आप भी ड्राइ रन में शामिल हो सकते हैं लेगिन अगर आप स्वास्थ कर्मी नहीं हैं तो अभी आपको वैक्सीन के लिए थोड़ा इंतजार करना होगा क्योंकि सरकार की और से पे नियोमों के मुताबिक वैक्सीन सबसे पहले हिल्थ केर स्टाफ और फ्रंट लाइन वॉकर्स को लगाई जाएगी फिर 50 वर्ष से ज्यादा उम्र के लोगों की बारी आएगी और अंत में 50 वर्ष से कम उम्र के उन लोगों को वैक्सीन लगेगी जिन्हें गंभीर बिमारियां हैं अब सवाल ये है कि वैक्सीनेशन का ड्राइरन क्यों जवाब स्वास्थ मंत्री से जाने है ये जो ड्राइरन है इसका परपस की यही है कि हम सब लोग अपने आपको अच्छी तरीके से तयार कलतें और पुटेंशन की खीजों के साथ कॉमनिकेशन ठीक से हुआ की नहीं हुआ, उनको टेक्स मेसिज़िस जा रहे हैं कि नहीं जा रहे हैं उनको राइक्सीनेशन मिलने के बाद एलेक्ट्राणिक उनको साठिटिफिकेट वेड़ और में देखना है वैक्सिनेशन का ड्रायरन शुरू होने में अब सिर्फ 13 घंटे बचे हैं हमें यकीन है कि कल जब आप सुभे सो कर उठेंगे तो देश नया इतिहास लिख रहा होगा उजा मत कर जी मीडिया दिल्ली